नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स, मैं हूं परवीन शेख। आज का दिन लालू परिवार के लिए बड़ी राहत लेकर आया। जमीन के बदले नौकरी घोटाले में Lalu Prasad Yadav, Tejashwi Yadav, Tej Pratap Yadav, Misa Bharti समेत सभी आरोपियों को Rouse Avenue Court ने एक लाख रुपए के बॉन्ड पर जमानत दे दी, जिसे RJD ने सच की जीत करार दिया है। तो Tejashwi Yadav ने एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का आरोप लगाया है और कहा है केस में कोई दम नहीं है। यानी इस मामले में RJD ने राजनीतिक रोटियां सेकनी शुरू कर दी हैं। वहीं बीजेपी ने कहा है कि वो इस घोटाले की सजा से बच नहीं सकते। दरअसल आज Lalu Prasad Yadav, Tejashwi Yadav, Tej Pratap Yadav, Misa Bharti court पहुंचे थे। हालांकि आज पेशी के लिए उन्हें समन नहीं किया गया था। कोर्ट की कार्रवाई शुरू हुई तो कोर्ट को बताया गया कि समन की तामील करते हुए सभी आरोपी पेश हुए हैं। इसके बाद लालू परिवार समेत सभी आरोपियों की तरफ से जमानत अर्जी दाखिल कर दी गई, जिसके बाद कोर्ट ने एक लाख के बॉन्ड पर सभी आरोपियों को जमानत दे दी। अब इस मामले की अगली सुनवाई 25 अक्टूबर को होगी। जमानत मिलते ही तेजस्वी जिस तरह से जश्न मना रहे हैं और बता रहे हैं कि ये सच की जीत है, तो शायद वो भूल गए हैं कि कोर्ट ने उन्हें जमानत दी है, ये नहीं कहा है कि आप बेकसूर हैं। तो क्या तेजस्वी का इसे सच की जीत बताना कहां तक तर्कसंगत है? इसी पर चर्चा के लिए स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
RJD या कहें लालू परिवार के घोटालों की लिस्ट इतनी लंबी है कि अगर चर्चा करने लग जाएं तो ये शो भी कम पड़ जाएगा, लेकिन ऐसे में तेजस्वी का जो बयान आया है क्या है?
देखिए, ये कानूनी प्रक्रिया है, आपके ऊपर आरोप तो लगे हुए हैं, कोर्ट ने उन आरोपों को संज्ञान में लिया है, इसलिए आपको समन किया गया। आप अभी बरी नहीं हुए हैं और जमानत को लेकर के आप इस तरीके से डंका बजा रहे हैं कि जैसे लग रहा है कि आप जो है सारे लोग छूट गए हैं।
जी,
तो ये कानूनी प्रक्रिया है, लेकिन केजरीवाल ने इस कानूनी प्रक्रिया को उस तरीके से बताना शुरू किया कि जैसे जमानत मिलना जो है वो बहुत बड़ी जीत हो गई, सत्यमेव जयते। भाई बेल पे तो राहुल गांधी और सोनिया गांधी भी है। राहुल गांधी सोनिया गांधी को जो नेशनल हेराल्ड केस में जमानत मिली, तो आपने सुना था कि सत्यमेव जयते? नहीं सुना। क्यों? वहां सब लीगल माइंड आठ आठ बड़े बड़े वकील गए थे तो जाकर के उनको बेल मिली थी। तमाम बड़े बड़े, कपिल सिब्बल हो, मनु सिंघवी हो, सलमान खुर्शीद हो, चिदम्बरम हो, ये सब सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। सारे लोग वहां पे लाइन में लग करके उनको जो है उनको बेल दिलाया गया था। तो उन्होंने तो सेलिब्रेट नहीं किया, तो खैर वो बात तो अलग है। क्या खबर आ रही है बताइए? मतलब ब्याह मैंने एक तो खबर आई थी अखिलेश यादव की कि टोटी चढ़ा के भाग गए, टोटी तक खोल लिया। मुख्यमंत्री निवास में वहां पे स्विमिंग पूल था, स्विमिंग पूल के टाइल्स तोड़ दिए, जिम का सामान उठा के लेके चले गए।
कल Tejashwi Yadav ने डिप्टी सीएम के का जो घर होता है, ऑफिशियल निवास, उसको खाली किया। Well and good. Mayawati ji ने भी खाली किया था जब मुख्यमंत्री से वो हटी, क्योंकि वो दृश्य देख करके आदमी भूल नहीं सकता। मायावती जब छोड़ के जा रही थी, उन्होंने मीडिया को बुलाया। मीडिया को बुला करके मीडिया वालों के साथ वो हर कमरे में जाकर के घूमी। बेड लगे हुए हैं, बाथरूम वैसा है, टेबल वैसा है, पूरा साफ, नीट एंड क्लीन। जो कोई भी देखा उसे कहा भाई मायावती तो ऐसे रहती थी, महारानी की तरह रहती थी इस जगह पे, और अब छोड़ के जा रही है। लोगों की संवेदनाएं, लोगों को, लोग इमोशनल हो जाते हैं उस तरह की तस्वीर देखकर। फिर अखिलेश यादव की खबर आ गई, टोटी चुरा के भाग गए। अब कौन भागा नहीं भागा, लेकिन दाग तो लग गया। Tejashwi Yadav ने भी वही काम कर दिया। आप घर छोड़ रहे थे, सेंसिबल काम यही था कि आप अपनी निगरानी में इन सारे चीजों को करता हुआ देखते। होता क्या है यह भी आप समझ लीजिए। होता क्या है, ऐसा नहीं कि Tejashwi Yadav सामान निकलवाते हैं, वो कोई मिडिल क्लास की तरह नहीं कि घर बदल रहे हैं तो सब कुछ सामान अपने से पैक कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। कोई एजेंसी को दे दिया होता है, पैकर्स एंड मूवर्स होता है, भाई सामान ले जाओ, कुछ कार्यकर्ताओं को लगा दिया, भाई देख लो सामान वामान जो है उसको वहां पे वहां शिफ्ट करना है। मोटा मोटे वो परिवार के लोग होते और वहां पे कोई वहां पे खड़े होकर के कोई काम भी नहीं करवाता। तो ऐसे में आपको तो और भी ज्यादा चौकन्ना रहने की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
अब वो घर अलॉट हुआ है सम्राट चौधरी को, वो दशहरा के बाद वो जो तारीख वारीख देख करके वो जाएंगे, पूजा पाठ होगा, उसके बाद सम्राट चौधरी उसके अंदर जाएंगे। तो उन्होंने अपने एक आदमी को भेजा, दानिश इकबाल नाम है, उन्होंने जाकर के देखा और उन्होंने बाइट दे दिया, बाकायदा वीडियो बना करके वो सब जगह चल रहा है कि एसी नहीं है तो टेबल के ऊपर का लकड़ी गायब है, जहां नए नए एसी लगे हुए थे वहां पुराना एसी डाल दिया, बाथरूम को भी तोड़ दिया, बेडरूम से पीछे का तो है लेकिन बेड गायब है। ये क्या हरकत है?
और उसके पास से RJD के प्रवक्ता मृत्युंजय बाबू जो है वो नाराज हो रहे कि ये घटिया, भाई हरकत आपकी प्रॉब्लमेटिक है। ये दानिश इकबाल ने क्या कहा उसको जरा सुनिए कि क्या क्या गायब है।
एक नॉर्मल आवास में जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो कुछ भी चीज़ें यहाँ पे नहीं दिख रही हैं। बेडरूम के अंदर से बेड वॉल तो दिख रहा है, लेकिन बेड का जो बेस होता है वो बेस जो है पूरी तरह से गायब है। एयर कंडीशंस गायब है यहाँ से। आपको जो लाइट्स है वो बेडरूम से सारे लाइट्स गायब है। आपको जो वॉशरूम के अंदर जो वॉश बेसिन होता है वो वॉश बेसिन को उखाड़ लिया गया है। जो टोटियाँ हैं उसको चुरा लिया गया है। जो जिम थे उस पूरे जिम को खाली कर दिया गया है। जिम की एयर कंडीशन तक को उखाड़ लिया गया है। जो महंगे सोफे थे उसको भी यहाँ से ले जाया गया है। और फाउंटेन था, फाउंटेन के लाइट्स को उसको भी वहाँ से ले जाया गया है। तो जितने भी बेसिक सामान होते हैं, रेफ्रिजरेटर भी यहाँ से कुछ गायब हैं। यहाँ के जो कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, वो बता रहे हैं कि यहाँ पे ये सारी चीज़ें थी, वो सब चीज़ को यहाँ से Tejashwi Yadav जी के द्वारा सरकारी आवास से सरकारी संपत्ति को लूटने का काम किया गया।
अच्छा, बीजेपी वाले तो कह दिए, भाई जेडीयू वाले भी पीछे क्यों हटते? भाई अब इसके ऊपर राजनीति हो, बिल्कुल राजनीति होगी। लंबी चौड़ी समाजवाद और ये वाद और वो वाद करने से काम नहीं चलता। तस्वीरें झूठ नहीं बोलती। ये डिफेंड करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये इस तरह का, भाई आपकी माताजी चीफ मिनिस्टर रही हैं, पिताजी चीफ मिनिस्टर रहे हैं, रेल मंत्री रहे हैं, और ये जबकि आपको मालूम है कि किस तरीके से ये अखिलेश यादव के लिए एक बड़ी मुसीबत बनी थी। You have to be more cautious कि गलती से भी कुछ ना हो जाए। तो लेकिन ये सारी चीजें हो रही है, तो जेडीयू वाले भी पीछे को तो उन्होंने भी आरोप लगा दिया।
माननीय उप मुख्यमंत्री के नाम से आवंटित मकान इतने लंबे अरसे के बाद उसको खाली किया जाना ही यह घोर चिंता का विषय है। और जो जिस ढंग के आरोप लग रहे हैं, जिनको मकान आवंटित हुआ उनके कर्मी आरोप लगा रहे हैं कि माननीय Tejashwi Yadav के जो भी उनके अधीनस्थ काम करने वाले हैं, उन लोगों ने पुराना एसी लगा दिया, नया एसी खोल करके सोफा बदल लिया। ये कैसा राजनीति का संस्कार है? और वो सरकार की संपत्ति है, जनता की गाढ़ी कमाई उसमें खर्च होती है। तो हम तो उम्मीद करते हैं कि जिनको भी मकान आवंटित हुआ है, माननीय सम्राट चौधरी जी इसको गंभीरता से संज्ञान लीजिए।
अब ये तो बवाल मचा,
बिल्कुल।
इससे काम नहीं चलेगा, इससे काम नहीं चलेगा। एक काम जरूर करना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो।
कि ये जो प्रथा है नेताओं की, ये सिर्फ Tejashwi Yadav की बात नहीं, let's this be made an example, इसको एक उदाहरण के तौर पे इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन, वो अगर वहां पे एसी लगा हुआ है, वहां टेबल है, वहां पे आपको सुविधा दी जाती है, वो आपका पैसा थोड़ी है, ये जनता के टैक्स से, ये जनता का पैसा है जिससे वो सहूलियत आपको दी गई है। उन सामानों पे आपकी बपौती नहीं है। और एक ऐसा एग्जाम्पल देना चाहिए कि आज के बाद फिर इस तरह की खबर कभी कहीं से नहीं सुनाई दे, न सिर्फ बिहार से, देश के किसी भी जगह से, कि कोई घुस रहा है। अब तो एक तो आप घुसते हो, बहुत करोड़ों रुपए खर्च करवा दे, तो देखिए जैसे कैसे केजरीवाल है, भाई केजरीवाल भी तो छोड़ के गया, टाइल्स तोड़ दिया, तो खैर इसकी कहानी अलग है, ये तो कह रहा है कि हम फिर आएंगे फरवरी में, इसलिए सामान वामान लेकर के नहीं गया। लेकिन अगर ये इस तरह की चीजें हो रही है, इसके ऊपर राजनीति से ज्यादा, राजनीति कम हो, इसके ऊपर कार्रवाई ज्यादा हो।
बिल्कुल।
और ये बिल्कुल दूध का दूध पानी का पानी, कोई अधिकारी इसके सामने आकर के बताए कि जब आपने हैंड ओवर किया था तो उस बिल्डिंग के अंदर क्या-क्या चीजें थी।
बाकायदा एक लिस्ट बनवानी चाहिए।
भाई लिस्ट है ही, बिना लिस्ट के सरकारी पैसा लगा एक एक का हिसाब होता है। तो क्या-क्या चीज था, क्या-क्या चीज Tejashwi Yadav के आने के बाद, उनको अलॉट होने के बाद वहां पे काम किया गया, लगाया गया, कितने बेड, कितने सोफा, कितने चेयर, कितना एसी, कितना पंखा, ये सारी चीजें वो रिकॉर्ड पे होती हैं, उसका लेखा जोखा और अभी क्या बचा हुआ है उसका लेखा जोखा। और अगर उसमें डिफरेंस आता है तो Tejashwi Yadav के ऊपर फाइन लगना चाहिए, जुर्माना करना चाहिए, ताकि फिर देश भर में कोई नेता इस तरह की हिम्मत ना कर सके। मैंने क्या आप एग्जाम्पल दे रहे हो, राजनीति में आप इसलिए आए हैं, मैं नौकरी दूंगा तो बिहार को विकास कराऊंगा, यही सब नेता सब कहता है ना कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। देखिए हरकत, आगे तस्वीरें भी रिलीज हुई है, तस्वीरें भी आई है बाहर, जो दावा किया जा रहा है उसमें सच समझ में आ रहा है, क्योंकि मैं तो कंपैरिजन करूंगा। मायावती वो जब निकल रही थी तो वो क्या उनका जेस्चर था, भाई राहुल गांधी भी निकले कुछ दिनों के लिए ही सही, तो राहुल गांधी निकले तो राहुल गांधी भी घूम घूम करके वीडियो बनाया था। एक तो तरीका होता है कि सब भी मसला होता है, तो ये सारी चीजें हैं। एक और मसला जो सरकार के लिए जरूरी है, नीतीश सरकार और बीजेपी की सरकार जो बिहार के अंदर है, कि ये जो रिलीफ बांटा जा रहा है उसमें बहुत सारी जो खबरें आ रही है बड़ी डिस्टर्बिंग है, बहुत ज्यादा डिस्टर्बिंग है। धर्म के आधार पर वहां राहत सामग्री जो है वो बांटा जा रहा है। ये किसी भी कीमत पे एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए। कुछ पत्रकार बता रहे हैं और इस पे इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। ये खबरें जो है वो सामने आ रही है, लोग दबे जुबान से बोले because ये सब तो गरीब लोग हैं, फंसे हुए हैं, क्योंकि सरकारी अमला ने वो ढंग से उनकी मदद नहीं की। तो दो तरह के रिलीफ आ रहे हैं, एक सरकार की तरफ से और एक जो प्राइवेट जो होता है। अब मालूम चल रहा है कि बीच में ही कोई सरकारी रिलीफ को उड़ा ले जा रहा है, बीच में ही लूट ले रहे हैं, और कोई धर्म विशेष के लोग ये काम कर रहे हैं, वो नहीं जा पा रहा जहां उस सामान को जाना चाहिए। और जो प्राइवेट, जो प्राइवेट है, जो लोगों के द्वारा, समूहों के द्वारा, तो धर्म विशेष के द्वारा जो सामान आता है, वहां लाइन में लगी हुई अगर कोई बिंदी लगा करके कोई महिला है तो उसको भगा दिया जाता है, उसको नहीं दिया जाता। ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। और ये डिस्टर्बिंग खबरें आ रही है और इसके ऊपर सरकार को इमीडिएटली कुछ न कुछ एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि राहत सामग्री तो सबके लिए होना चाहिए। अगर कोई प्राइवेटली भी कोई काम कर रहा है, किसी धर्म का हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, क्रिश्चियन हो, अगर वो रिलीफ सामग्री लेकर के आ रहा है जनता की मदद करने के लिए, तो वो उसको यह अधिकार नहीं दिया जा सकता कि आप सिर्फ एक धर्म के लोगों को दें जो आपसे जुड़े हुए हैं, बाकी लोगों को आप भगा दें। अगर कोई ऐसा करता है तो उसके सामान को सीज कर लेना चाहिए सरकार को। डिस्ट्रीब्यूशन का काम उन रिलीफ मटेरियल्स के ऊपर सरकारी अधिकारी और पुलिस के हाथ में दे देना चाहिए। ये तमाशा चल रहा है, कोई आवाज नहीं उठाएगा, कोई कुछ बोलेगा नहीं। मतलब इसका मतलब क्या है भाई? सेकुलरिज्म के चक्कर में हम क्या करें? हर अनर्गल चीज, अनाप शनाप, गंदगी, गंध, दुर्गंध सब जो है उसको हम इग्नोर करते रहेंगे।
तो सरकार जो है वहां पे बिल्कुल इन सब चीजों को अगर नजरअंदाज कर रही है तो आप ये समझिए कि जब आप वोट मांगने जाओगे ना तो यही जनता आपको दौड़ाएगी फिर।
इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
वैसे बिहार की सियासत का ये काला सच है कि लालू परिवार ने दोनों हाथों से बिहार को लूटा है, जिसकी वजह से लालू की पूरी राजनीति ही घोटालों की राजनीति बनकर रह गई। उनके घोटालों की एक लंबी लिस्ट है, अगर इन घोटालों का जिक्र इस कार्यक्रम में करने लगे तो वक्त भी कम पड़ जाएगा। इसलिए तेजस्वी को कोई भी बयान देने से पहले अपने परिवार के घोटालों की लिस्ट जरूर देख लेनी चाहिए। इस शो में इतना ही। वीडियो की खबर कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कैपिटल टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।